अस्टावक्र गीता का बहुत ही महत्वपूर्ण एक श्लोक ले रहा हूँ। बड़े अच्छे से इसको समझना, ध्यानपूर्वक गहराई के साथ इसका अर्थ जानने का प्रयास करना है। इसको मैं हाईली रिकमेंडेशन करता हूँ कि आप बड़े अच्छे से इस सूत्र को समझ लें। सूत्र ये कहता है, ज्ञानम ज्ञेयम तथा ज्ञाता त्रितयम नास्ति वास्तवम अज्ञानात् भाति यत्रैदं सोहम अस्मि निरंजन। अर्थात ज्ञान, ज्ञेय और ज्ञाता, ये तीन चीज़ें वास्तव में नहीं है। त्रितयम नास्ति वास्तवम, वास्तव में ये तीन चीज़ होती नहीं है। अज्ञान अज्ञानात् भाति यत्रेदम, ये तीन चीज़ें जो है अज्ञान के कारण भासती है, लगता है कि ये है। और सोहम अस्मि निरंजना, मैं क्या हूँ? निरंजन हूँ, मैं इन तीन चीज़ों में से कोई भी नहीं हूँ। तो जो कृष्णमूर्ति बताते हैं वही ये सूत्र है। कृष्णमूर्ति का सारा का सारा शिक्षा इसी में आता है। वो जो बोलते हैं observer is the observe और कंट्रोलर is the control, और बहुत सारे फ्रेज उनके जो है इसी पर आधारित है। मित्रों, अब हम इसको समझते चलेंगे और आपको थोड़ी सी एक सूचना देना चाहता हूँ। अगर आप साधना की वीडियोज देखना चाहते हैं मेरी, तो पंद्रह वीडियोज मैंने ऐसी बनाई है जो आपको साधना के ध्यान के गहराई के अनुभव में ले जाएगी। तो उसके लिए आप मुझे Whats up पर बात करें, वो private videos है और मैंने Whats up का नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मित्रों आगे चलते हैं। सबसे पहले जानेंगे कि ज्ञान, ज्ञेय तथा ज्ञाता, ये तीन चीज़ें क्या होती है, जिसको बोला गया कि वास्तव में ये चीज़ नहीं होती है, मगर हमको यही भासता है। हमारा जो संसार है वो तीनों का संबंध है। इन, इन तीन चीज़ों को त्रिपुटी भी बोल, बोलते हैं शास्त्रों में। त्रिपुटी, ज्ञान, ज्ञाता और ज्ञेय, ये तीन चीज़ों से बनी जो त्रिपुटी है वही हमारा संसार है। तो इसमें बोला गया कि ये <clears throat> झूठ है, ये चीज़ें नहीं होती, हमको लगता है कि ये चीज़ें हैं, इसलिए हमारा जो संसार है वो सब लगता है। वो हमारा जो संसार है जो हम देखते हैं, जानते हैं, सुनते हैं, अनुभव करते हैं, वो एक क्या है, <clears throat> अज्ञान के कारण वो लगता है वैसा, मगर वो वास्तव में वो संसार एक झूठ है, वो है नहीं। तो ये संसार हमारा कैसे बनता? ज्ञेय, ज्ञाता और ज्ञान के कारण। तो इसमें ज्ञेय क्या है? ज्ञेय का अर्थ होता है जानने वाले विषय, जो भी वस्तु बाहर के जगत में दिखता है, जो भी दृश्य होता है, उसको बोलते हैं ज्ञेय।
और ज्ञाता क्या है? जो इन चीज़ों को देखता है, <clears throat> जो मैं होता है हमारे अंदर, उसको बोलते हैं ज्ञाता, उसको दृष्टा भी बोलते हैं। और कृष्णमूर्ति की भाषा में जो ज्ञेय है उसको बोलते हैं observed, और ज्ञाता जो है उसको बोलते हैं observer. और फिर इसमें ज्ञान <clears throat> तीसरा जो है वो ज्ञाता ने ज्ञेय को देख के जो जाना, जो संबंध बनाया, जो अर्थ उसने बना लिया, उसको ज्ञान बोलते हैं। इसको हम उदाहरण से समझेंगे। जैसे ज्ञेय है, ज्ञेय यानी दिखाई पड़ने वाली चीज़ व सुनाई पड़ने वाली चीज़, जो भी है बाहर का विषय, उसको ज्ञेय बोलते हैं। जैसे हमने एक आदमी को देखा तो क्या हो गया, वो एक ज्ञेय वस्तु हो गया। एक रस्सी को देखा, क्या हो गया, वो एक ज्ञेय वस्तु हो गया, दृश्य हो गया। एक कुत्ते को देख लिया, वो भी क्या हो गया, वस्तु हो गया, दृश्य हो गया, उसी को बोलते हैं ज्ञेय। ये बात तो समझ आ गई। फिर इसमें ज्ञाता क्या है? ये वस्तुओं को जो देखता है, सुनता है, हमारे भीतर जो मैं का भाव होता है उसको बोलता है ज्ञाता, जानने वाला। जैसे आदमी को देखा और वो आदमी को किसने देखा, मैंने देखा, तो मैं क्या हो गया, ज्ञाता हो गया। रस्सी को देखा और किसने देखा, मैंने देखा, तो मैं क्या हो गया, ज्ञाता हो गया। इसी को कृष्णमूर्ति observer बोलते हैं, व कंट्रोलर बोलते हैं, व थिंकर बोलते हैं, हैं। और इसमें जो ज्ञान, ज्ञान का मतलब होता है ये दो चीज़ों जब एक आपस में जुड़ती तब क्या होता है कि दोनों का संबंध बनता है, उसका नाम ज्ञान है। जैसे हमने किसी आदमी को देखा, हुआ दृश्य हो गया, और किसने देखा, मैंने, मैं हो गया ज्ञाता। और मैंने जो जब उस आदमी को देखा तब ज्ञान का पैदा होगा, तब मैं क्या बोलता हूँ उस आदमी के बारे में, वो आदमी के बारे में मेरा धारणा क्या है, उसको पहले तो मैं बोलूँगा आदमी, तो ये एक ज्ञान हो गया। आदमी जब बोल, बोलूँगा मैं, वो ज्ञान हो गया। और उस आदमी को मैं क्या बोलता हूँ, वो पहचान वाला है, इष्टमित्र है, जैसे काका है तो मैं बोलूँगा उसको काका, ये काका क्या हो गया, ज्ञान हो गया। जैसे कुत्ते को देख लिया, कुत्ते दृश्य हो गया, और किसने देखा, मैंने, वो ज्ञाता हो गया। और ज्ञान क्या हो गया कि ये कुत्ते जो मेरा कुत्ता है, है ना, जो मेरा कुत्ता है, है ये क्या है, संबंध है, ये ज्ञान। ज्ञान का अर्थ होता है संबंध। संसार में हम संबंध बना देते हैं, किसी को मेरा बोलते हैं, किसी को तेरा बोलते हैं, किसी को विद्यार्थी बोलते हैं, किसी को शिक्षक बोलते हैं, किसी को बेटा बोलते हैं, किसी को धनी बोलते हैं, किसी को गरीब बोलते हैं, किसी को मुसलमान बोलते हैं। तो ये जो भी हमने ज्ञान बनाया है, ये क्या है?
ये संबंध क्या है? ये ज्ञान है। तो ये तीन चीज़ें ऐसी होती है और हमको ये जगत सत्य मालूम पड़ता है। और ये सत्य कैसा सत्य है? वो ज्ञाता का सत्य है। वो ज्ञाता ने जिस ज्ञेय को देखा और जिस ज्ञान के सहारे उसने एक जगत पैदा किया, उसी को संसार बोलते हैं। और जो ज्ञान होता है, ये ज्ञान भ्रम, पहले तो ये तीन चीज़ों ही भ्रम होते हैं, ये होते नहीं है। क्यों नहीं होते हैं? इसमें सबसे पहले हम आएंगे ज्ञाता के ऊपर, क्योंकि ज्ञाता अर्थात मैं जो है उसी के कारण ज्ञेय भी पैदा होता और ज्ञान भी पैदा होता। और ज्ञाता इसमें जो होता है झूठ होता है, है ना। मैं जो होता है वो एक धारणा होता है। मैं कैसे बनता है कि हम जिस समाज में संस्कार में जन्मे, जैसे शिक्षा दीक्षा हमने ली, उस हिसाब से लोगों ने हमको जो बोला और जो हमने माना, उस हिसाब से जो हमारे अंदर बनेगा उसका नाम होगा मैं। अगर मैं गरीब परिवार में जन्मा हूँ तो मैं अपने को माने, माने, मानूंगा गरीब। हिंदू परिवार में जन्मा हूँ तो मानूंगा हिंदू, है ना। तो ऐसे ही अगर मैं स्त्री पैदा हुई तो मानूंगा मैं अपने को स्त्री, पुरुष पैदा हुआ तो मैं अपने मानूंगा पुरुष। तो ऐसे ही मैं का निर्माण होता है, मगर मैं वास्तव में होता नहीं है। ये क्या होता है? एक धारणा होता है और उस धारणा के हिसाब से वो ज्ञेय वस्तु को देखता है। इसलिए जो मुसलमान है ज्ञाता, वो ज्ञेय वस्तु के लिए फर्क संबंध बनाएगा, और जो हिंदू है ज्ञाता वो ज्ञेय वस्तु को फर्क ज्ञान बनाएगा। जैसे अगर ज्ञाता अर्थात मैं हिंदू है तो जब मंदिर आएगा उसके लिए ज्ञेय हो गया दृश्य मंदिर, तो उसके ऊपर ज्ञान वो ये बनाएगा कि इसके अंदर जाना है और घुटने टेकना है और पूजा पाठ करनी है और फूल चढ़ाना है, ये इसका ज्ञान हो गया, उसका संबंध ये हो गया। मगर जब मुसलमान देखेगा उस मंदिर को, मुसलमान ज्ञाता है ना, तो जब वो देखेगा मंदिर को तो उसके पास ऐसा संबंध नहीं बनेगा, वो अंदर भी नहीं जाएगा, फूल भी नहीं चढ़ाएगा, उसको कोई मतलब नहीं होगा। मगर जब मस्जिद देखेगा वो, तब उसका संबंध बन जाएगा, ज्ञान बन जाएगा और वो उसके अंदर जाकर घुटने टेकेगा। ऐसे जो गाय का मांस खाते हैं उस परिवार में जन्मे है, क्रिश्चियन है, तो वो जो ज्ञाता है जब गाय को देखेगा, ज्ञेय के रूप में गाय को देखेगा तो क्या ज्ञान पैदा होगा कि इसको काट के खाना है, इसका मांस जो है मीठा होता है, तो उसका ज्ञान हो गया ये। और जो गाय नहीं खाने वाले जैसे हिंदू ज्ञाता है तो वो गाय को देखकर ऐसा संबंध नहीं बनाएगा, वो दूसरा खाल का संबंध बनाएगा। इसको तो पूजा करना है, ये तो हमारे गौ माता है, तो ऐसा वो संबंध बनाएगा। इसलिए जैसा ज्ञाता होता, जैसा मैं होता, उस हिसाब से वो ज्ञेय वस्तु को देखता और उसी हिसाब से संबंध बनाता, तो इसलिए सभी कुछ गलत हो जाता है ना, क्योंकि ज्ञाता ही गलत है ना, वो भी वो ही एक मान्यता से बना हुआ है। तो इसीलिए जो संसार हमारा है ये स्वप्न जैसा है, है ना, ये स्वप्न जैसा है। जैसे स्वप्न में भी ये तीन चीज़ें होती है, उधर भी ज्ञेय होता है, ज्ञाता होता है और ज्ञान होता है। जो स्वप्न देखने वाला है वो ज्ञाता हो गया और आसपास जो भी दृश्य दिखाई पड़ेगा उसको वो ज्ञेय मान लेगा और वो ज्ञान बना लेगा, संबंध बना लेगा। कोई बाघ आ गया तो वो घबराएगा स्वप्न में। मगर <clears throat> ये तीन चीज़ें, तीन ही चीज़ें झूठ होती है। जब हम स्वप्न से जागते हैं तब ज्ञेय तो हटता ही है, ज्ञाता भी हटता है। स्वप्न का ज्ञाता असली ज्ञाता नहीं होता, जो स्वप्न का मैं होता है वो मैं, और जब विपना में आप आएंगे वो मैं एक ही मैं नहीं होंगे। स्वप्न में एक काल्पनिक ज्ञाता होगा, एक धारणाओं से बना हुआ मैं होगा, और वो मैं झूठ है, इसलिए वो संसार भी झूठ है उसका। ऐसे ही जब हम विपना में आएंगे तो विपना में भी जिसको हम मैं बोलते हैं वो भी एक मान्यता से बना हुआ है वो ज्ञाता। तो इसीलिए वो जो कुछ भी देखेगा दृश्य को और उससे जो संबंध बनाएगा वो सब क्या होगा, झूठ ही होगा। इसलिए बोलते हैं ज्ञान ज्ञेय ज्ञाता तीनों चीज़ वास्तव में नहीं है, अज्ञान के कारण पैदा हुआ है। इसलिए हमारा संसार जो है वो एक झूठ है। इसीलिए शास्त्रों में इसको ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या कहा गया है। और जब मैं बनता है ऐसा, है ना, ज्ञाता जब पैदा होता है मान्यताओं के कारण, और जैसा वो ज्ञाता बनेगा उस हिसाब से वो संसार को देखेगा और तू बनाएगा। जहाँ मैं आएगा वहाँ तू भी आएगा। जैसे मैं क्या हूँ, शिक्षक हूँ, तो तू क्या हो गया, विद्यार्थी हो गया। जैसे मैं पापा हूँ ये हो गया, तो तू क्या हो गया, बेटा हो गया। मैं गरीब हूँ तो तू धनी, मैं हिंदू हूँ तो मुसलमान। तो ऐसे इसीलिए मैं दूसरे से भिन्न बनाने की एक व्यवस्था है। और जब मैं खड़ा होगा तब तू भी खड़ा होगा ही, है ना, क्योंकि मैं बना ही इसलिए था कि वो किसी से संबंधित हो, किसी से भिन्न हो। तो भिन्न होने के लिए और चीज़ें भी होनी पड़ेगी, तो इसलिए और चीज़ों को तू बोलेगा, और चीज़ों को क्या बोलेगा, ज्ञेय बोलेगा, दृश्य बोलेगा, वस्तु बोलेगा, संसार बोलेगा। तो मैं बनेगा तो संसार भी बनेगा, और मैं नहीं बनेगा तो संसार भी नहीं बनेगा। तो इसलिए मैं जो है ऐसे बनता है और वो दूसरे को ज्ञेय बनाता है और संबंध होता है। इसी ये जो त्रिपुटी है ज्ञान, ज्ञेय और ज्ञाता की, इसके सेंटर में होता है ज्ञाता, मैं। वो पैदा होगा फिर और सब चीज़ें पैदा होगी। तो ऐसी बात है। तो फिर अस्टावक्र कहते हैं अज्ञानात् भाति यत्रेदम, ये तीन चीज़ ही अज्ञान के कारण भाषित होती है। लगता है ये ज्ञेय है और ये संबंध ये यह है, ये वो, हम जो व्याख्या करते हैं संसार के वो ज्ञान है, और हमारी जो संसार के ऊपर व्याख्या है वो अज्ञान के कारण भाषित होती है। हमको ज्ञान नहीं है कि मैं कौन हूँ, है ना। तो असली में अज्ञान मैं का अज्ञान है, और मैं झूठ है तो झूठी मैं का संसार खड़ा हो जाएगा। तो बोलते हैं सोहम अस्मि निरंजना, मैं क्या हूँ तो फिर मैं हूँ निरंजन हूँ, है ना। मैं ये ज्ञाता वाला मैं मैं नहीं हूँ, ये observer वाला मैं मैं नहीं हूँ, ये कंट्रोल कंट्रोलर वाला थिंकर वाला मैं जो है वो तो झूठ है। तो फिर मैं क्या हूँ, मैं निरंजन हूँ। तो निरंजन का क्या अर्थ होता है? निर प्लस अंजन निरंजन, जो अंजन बिना के हो, जिसके ऊपर अंजन नहीं हो वो निरंजन होता है। और अंजन का क्या अर्थ होता है? काजल, स्याही। तो निरंजन का अर्थ होता है दुर्गुण, दोष रहित, जिसमें कोई स्याही नहीं लगी हो, धब्बा नहीं लगा हो, जो बिल्कुल अलग हो, जिसके ऊपर कहीं भी कोई भी कालापन ना हो, कालीमा ना हो, मसी और स्याही और इंक जो हो वो कुछ लगी नहीं हो, और जो शुद्ध हो, जो अलग हो, उस उसको बोलते हैं निरंजन। तो मैं एक निरंजन हूँ ये बोलते हैं, है ना। मैं निरंजन हूँ, वो, वो, वो ज्ञाता नहीं है, क्योंकि ज्ञाता तो निरंजन नहीं है, वो तो अंजन है। ज्ञाता तो लथपथ है कालीमा से, काजल से, क्योंकि उसको ज्ञेय पर जो संबंध वो बनाएगा वो संबंध स्याही है, उस पर वो व्याख्या आएगा, ये मेरा, ये तेरा, ये ऐसा, वो ऐसा, जैसा मैं है उस इंसा, उस हिसाब से वो देखेगा, जानेगा, सुनेगा। तो इसलिए वो जो ज्ञाता है हमारा मैं है, वो अंजन से घिरा हुआ है, वो कालीमा से घिरा हुआ है, वो निरंजन नहीं है, है ना। वो ज्ञेय ज्ञेय से वो संबंधित है, बधा हुआ है। मगर जो मैं हूँ खास वास्तव में असली मैं, वो तो किसी से भी संबंधित नहीं है, उस पर कालीमा नहीं लगी है, स्याही का धब्बा उस पर नहीं लगा है, वो शुद्ध है। निरंजन का अर्थ होता है जो शुद्ध होता है। तो मैं ऐसा हूँ, ये बात हमको जाननी है और अपने अंदर अपने मैं को ढूंढना है कि वो कैसे ज्ञेय, ज्ञाता और ज्ञान से भिन्न और किसी से भी संबंध नहीं हो, और स्याही और कालीमा और काजल जिसमें नहीं लगा हो, वो चीज़ हमारे भीतर क्या है, उसको हमको खोज करना है। तो मित्रों, ऐसे चीज़ को खोज करने के लिए ध्यान साधना भी आवश्यक होगी। तो आप मेरा private video देखना अच्छा होगा तो आप मुझे बात करें Whats up पर। तो आज के लिए इतना ही, thank you.